फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? आंसर है सेवन। विश्व में कितने महाद्वीप हैं? तो सात महाद्वीप हैं। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? आंसर है एशिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो विश्व का जो सबसे बड़ा महाद्वीप है वह कौन सा है? वह एशिया महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए तो सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। देखिए, हमने दो चीज़ देखी, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो वह है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप तो हमने देख लिया ऑस्ट्रेलिया। किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? आंसर है यूरोप। यूरोप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, कौन से महाद्वीप को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? आंसर है अंटार्कटिका। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? एशिया को। एशिया को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। और एक चीज है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप भी एशिया महाद्वीप है। नेक्स्ट है, कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है और ऑस्ट्रेलिया जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को उसके काफी बड़े भाग में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में ऐसी काफ़ी जगह है जहाँ पे कम मात्रा में बरसात होती है, जिसके कारण इसको प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहा जाता है? आंसर है एशिया। एशिया महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महाद्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? आंसर है उत्तर अमेरिका। उत्तर अमेरिका महाद्वीप है जिसे कि नई दुनिया के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? आंसर है यूरोप। यूरोप महाद्वीप को मानव घर भी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? आंसर है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है? आंसर है एशिया महाद्वीप को। एशिया महाद्वीप में विद्यमान रहने के लिए अधिक संभावनाएं हैं, जिनके कारण इन्हें भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब मिरर इमेज प्रस्तुत करते हैं? आंसर है यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? आंसर है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका जो है इसकी संरचना कैसी है? तो यह इंग्लिश के एस अक्षर की तरह है इसकी संरचना। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप का विस्तार उत्तर, दक्षिण, पूर्वी तथा पश्चिमी सभी गोलार्धों में है? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जिसका विस्तार उत्तर, दक्षिण, पूर्व एवं पश्चिम सभी गोलार्ध में है। नेक्स्ट है, कौन सा महाद्वीप पूर्णतः हिमाच्छादित है, यानी कि हिम का आवरण है? आंसर है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका महाद्वीप जो है जिसमें पूरी तरह से हिम का आवरण बना रहता है और यह अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है इसकी आकार। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत एवं मकर तीनों ही रेखाएं गुजरती है? आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें से कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा तीनों ही रेखाएं गुजरती है। और देखिए, अभी हमने अफ्रीका के बारे में पढ़ा था कि उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम ये सभी गोलार्धों में जो है अफ्रीका पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ज्वालामुखी का अभाव पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर है अफ्रीका। विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी जो है वह किस महाद्वीप में है? तो वह अफ्रीका महाद्वीप में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? आंसर है माउंट मैकिनले। उत्तर अमेरिका महाद्वीप में जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है माउंट मैकिनले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो यह है माउंट एकांगुएना। दक्षिण अमेरिका में जो सर महाद्वीप है उसमें जो पर्वत चोटी है ऊंची उसका नाम क्या है? माउंट एकांगुएना। देखिए अब ये दोनों उत्तरी अमेरिका में कौन सी है पर्वत चोटी है? तो वह है माउंट मैकिनले। और दक्षिणी अमेरिका में कौन सी पर्वत चोटी है? तो वह है माउंट एकांगुइना। नेक्स्ट है, अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? यह है माउंट किलिमंजारो। अफ्रीका महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों ही अफ्रीका महाद्वीप से होकर गुजरती हैं। और यहाँ पर जो सर्वोच्च पर्वत चोटी है उसका नाम क्या है? Mount Kilimanjaro. नेक्स्ट है, अंटार्कटिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है? तो यह है माउंट विंसन मैसिफ। अंटार्कटिका महाद्वीप है तो उसकी जो सर्वोच्च पर्वत चोटी है तो उसका नाम जो है वह है Mount Vinson Massif. Next question है, एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो यह है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट जो पर्वत शिखर है वह एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो eight eight four eight metre. और यह कहाँ स्थित है? तो यह नेपाल में स्थित है। नेक्स्ट है, यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? आंसर है माउंट एल्ब्रस। यूरोप महाद्वीप है उसकी जो सर्वोच्च पर्वत शिखर है वह कौन सी है? वह है माउंट एल्ब्रस। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है? आंसर है माउंट कोसियुस्को। माउंट कोसियुस्को ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का पर, सर्वोच्च पर्वत शिखर है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप जो है वह सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप है। नेक्स्ट है, कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है वो पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। देखिए ये इस तरीके से डिवाइडेड रहता है, ऊपर जो होता है उत्तरी गोलार्ध रहता है, नीचे जो है दक्षिणी गोलार्ध है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है पूरी तरीके से इस भाग में है, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में है। नेक्स्ट है, कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? आंसर है यूरोप। यूरोप में एक भी मरुस्थल नहीं है। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते हैं? आंसर है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणी बिंदु कौन सी है? आंसर है कैप अगुलहास। अफ्रीका महाद्वीप है उसका जो सबसे दक्षिणी बिंदु है वह कौन सी है? तो वह है कैप अगुलहास। नेक्स्ट है, विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? आंसर है यूरोप। यूरोप महाद्वीप में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहते हैं? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप को पठारी महाद्वीप भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में पाया जाता है? आंसर है अफ्रीका। उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार जो है वह अफ्रीका महाद्वीप में पाया जाता है। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप में आंतरिक जल मार्गों का सर्वाधिक विकास हुआ है? आंसर है यूरोप। यूरोप महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जहाँ पे आंतरिक जल मार्गों का सर्वाधिक विकास हुआ है। नेक्स्ट है, कौन सा एक मलेशिया देश की प्रशासनिक राजधानी तथा संघीय प्रशासनिक केंद्र है? आंसर है पुत्राजाया। नेक्स्ट है, दक्षिणी गंगोत्री कहाँ स्थित है? आंसर है अंटार्कटिका में। अंटार्कटिका में दक्षिणी गंगोत्री स्थित है। नेक्स्ट है, यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला कौन सी है? आंसर है आल्प्स। आल्प्स जो है यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है।
नेक्स्ट है, किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन क्षेत्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ पर है? आंसर है अंटार्कटिका के ऊपर। अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन क्षेत्र का सर्वाधिक जो है निर्माण होता है। नेक्स्ट है, विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप कौन से हैं? आंसर है ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाद्वीप कैसे अलग हुए हैं? आंसर है विवर्तनीय क्रियाओं के कारण। ये जो महाद्वीप हैं ये अलग कैसे हुए हैं? तो ये जो है विवर्तनीय क्रिया के कारण अलग हुए हैं। नेक्स्ट है, संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप कौन सा है? आंसर है दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का नवीनतम देश कौन सा है? आंसर है दक्षिणी सूडान। नेक्स्ट है, सन सिटी कहाँ स्थित है? तो यह दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। दक्षिण अफ्रीका में सन सिटी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरीय सतह का निर्माण किस प्रकार की चट्टानों से हुआ है? आंसर है बेसाल्ट। जो महासागरीय सतह है उनका निर्माण किन चट्टानों से हुआ है? तो यह बेसाल्ट टाइप की चट्टानों से हुआ है। नेक्स्ट है, गहराई में वृद्धि के अनुसार महाद्वीपीय भूपटल की विभिन्न परतों का सही क्रम क्या है? देखिए, गहराई में वृद्धि के अनुसार इनका क्रम क्या होगा? तो परतदार चट्टान सबसे पहले इनकी गहराई कम होती है, उसके बाद ग्रेनाइट की थोड़ी ज़्यादा होती है, बेसाल्ट की गहराई उससे भी थोड़ी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के कोर में किस तत्व की प्रधानता होती है? आंसर है लोहे और निकिल। पृथ्वी के कोर में लोहे और निकिल जो है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है, स्थल मंडल में सम्मिलित हैं ऊपरी भूपटल, निचली भूपटल, मेंटल का ठोस ऊपरी भाग, ये जो है सब स्थल मंडल में स्थित है। नेक्स्ट है, मेंटल में किन तत्वों की प्रधानता पाई जाती है? आंसर है सिलिका और मैग्नीशियम। देखिए, पृथ्वी के कोर में कौन कौन सी पाई जाती है? तो यहाँ पर लोहा और निकिल। लोहे को हम लोग एफ ई से डिनोट करते हैं, एफ ई, और निकिल एन आई। तो पृथ्वी के कोर में लोहा और निकिल पाया जाता है। नेक्स्ट है, मेंटल में किन तत्वों की प्रधानता होती है? तो यहाँ सिलिकॉन और मैग्नीशियम।
नेक्स्ट है, देशांतरी दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होते हैं। एक आवर जो है वो पंद्रह डिग्री के बराबर होता है देशांतर दूरी में। नेक्स्ट है, पृथ्वी ग्रह की संरचना में प्रवार यानी कि मेंटल के नीचे क्रोट किस से बना हुआ होता है? तो मेंटल का जो नीचे होता है वो लौह लोहे से बना हुआ होता है। नेक्स्ट है, वलन क्रिया किसका परिमाण है, परिणाम है? आंसर है पर्वत निर्माणकारी बल। वलन क्रिया जो होती है वह पर्वत निर्माणकारी बल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। आंसर है दक्षिणी अमेरिका से। भूमध्य रेखा जो है वह दक्षिणी अमेरिका से नहीं गुजरती है।